साथियों, आज भारत नई रिती और नई नी नीती पर चल रहा है उरी हमले के बात भारत ने सर्जिकल स्ट्राइक करके आतं के आकाओं को पहली बार उस बासा में समझाया जो बाशा वो समझते हैं आप मुझे बताईए मैंने सही किया कि नहीं किया ये काम मुझे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए क्या सरकारे सोती रहे वो आपको मंजूर है चोकिदार सो जाए आपको मंजूर होगा आपको जागने वाला चोकिदार चाहिए कि नहीं चाहिए देश को जिताने वाला चोकिदार चाहिए कि नहीं चाहिए भाईयों बेनों उरी के बाद सबूत मांग रहे थे सबूत अभी पुलवामा हमला हुआ तो भारत के वीरों ने जो काम किया, ऐसा काम दसकों तक कभी नहीं हुआ है हमारे वीरों ने आतंकियों को उनके घर में गुश करके मारा है आतंकियों को, उनके सरपरस्तों को भारत से इस तरह के जवाब की उम्मिद नहीं थी वे सोच रहे थे, कि मोदी ने पहली बार सर्जिकल स्ट्राइक की, तो दिसीर बार भी ऐसा ही कुछ करेंगे और इसलिए उन्होंने क्या किया, सीमा पर बड़ा तैनाती कर दी, टैंक लाकर कर पता नहीं क्या क्या रख दिया उन्होंने यहां सारी सजावट कर दी, हम उपर से चले गए और मजा देखिये, हम तो यह साब करकर के चुप थे, रात के साड़े तिन बज़ गए थे, देश को क्यों जगाना भाई? लेकिन Е.S.C. यह घटना इतनी बड़ी थी, घटना इतनी बड़ी थी, कि रात को साड़े तीन बज़े पाकिस्तान की निंद्ध खतम हो गई, हम तो चूप थे, हम सोच रहे थे, क्या होता है देखते हैं, पाकिस्तान ऐसा घबड़ा गया था कि पांच बजे उसने ट्वीट करकर के रोना शुरू कर दिया मोधी ने मारा मोधी ने मारा मोधी ने मारा दुनिया को उनकी हालत बिगडिये इसके समाच और हमने नहीं दिये पाकिस्तान नहीं दिये थे जब surgical strike हुआ था, देश को खबर पहले हमने की थी, इस बार हम देखते हैं नए तरीके से आगे बढ़ेंगे और वही रोने लगे रहें वो तो यही सोच रहें थे, कि भारत पर घाव किये जाओ, हमले किये जाओ, प्रोक्सी वर किये जाओ, भारत तो कुछ नहीं करेगा, वो हाथ पर हाथ जोड़ करके बैठा रहेगा, देश के दुश्मनों में भारत के प्रतिये जो सोच बरी है, तो उसका मूल कारण 2014 के पहले जो सरकारे थी, रिमोट कंट्रोल वाली, उनका रवईया ऐसा था, इसके कारण इनको यादत हो गई था, साथियों भारत कभी नहीं भूल सकता कि 2016 को, 2016-2008 को मुंबे बे पाकिस्तान से आये आतंकियों ने, आतंकी हमला किया था, क्या भूल सकते हैं क्या? उस समय कुछ करने की जरौत थी कि नहीं थी? दुनिया हमारे साथ खड़ी हो जाती कि नहीं हो जाती? लेकिन इसके लिए दम चाहिए दोस्तों. सारे सबूत पाकिस्तान में बैठे आतंके, आतंका, आतंकियों के पुरूप मिल रहे थे. सारे पुरूप उनको गुनेगार सिद्ध करे थे. लेकिन भारत ने क्या किया? पाकिस्तान को कैसे जवाब दिया? खबरे तो ये भी है, उस समय भी हमारी सेना, हमारी बायू सेना, हमारी नव सेना, बदला लेने के तयार थी. सेना का खुन गरम हो रहा था, दिल्ली ठंडे बिस्तर में पड़ा था. लेकिन हमारे सुरक्षाबलों को इजाजत नहीं दी गई, उनके हाथ पर बांद कर रखा गया, क्या हाथ पर बांद कर गया आतनिंगा मुकाबला हो सकता है क्या? सेना के जवानों के बेड़िया पहन करके हम कहोगे मारो, ये चल सकता है क्या? क्या ऐसे देश की सुरक्षा होती है क्या? क्या देश के दुष्पन के साथ ऐसी नर्मी बर्त दिखनी चाहिए क्या? साथ यही वज़ा थी कि मुंबई हमले के बाल भी देश में लगातार आतन के हमले होते रहे याद करिए साल 2010 में फूरे में एक बेकरी में बंदमाका हुआ उसी साल 12 नसी में दसासमों में एक घाट पर बंदमाका हुआ याद करिए साल 2011 में मुंबई में फिर आतन के हमला हुआ उपेरा हाउस जावरी बाजार दादर में बंधटे फिर उसी साल 2011 में दिल्ली हाई कोट के सामने भी बंधटा इसी तरह साल 2013 में हैजराबाद के भीड़ भारे बरजार में बंदमाका हुआ एक के बाद एक मम जबा के हो रहे थे सैंकडों बेस के सुर लोग मारे जा रहे थे सैंकडों गायल हो रहे थे इन हम लोग के तार भी हर बार सीमा पार जुड़े हुए थे लेकिन पहले की सरकार ने क्या किया उन लोगों ने अपनी नीती नहीं बढ़ ली तो शिर्फ ग्रह मंत्री बढ़ ले अम नीती बदलनी चाहिए कि ग्रह मंत्री बदलना चाहिए साथियों अगर पहले की सरकार में डम खम दिखाया होता तो आतंकियों को उसी भासे में जिवाब दिया होता जो भासा वो समझते हैं तो आज आज आतंक इतना बड़ा जो नासूर बन गया है वो नहीं बन पाता सितंबर 2016 में सर्जिकल स्ट्राइक और इस साल फरवरी में एस्ट्राइक के बाद आतंक के आँकाओं को समझ आ गया है कि ये पुराने वाला भारत नहीं है भारत की कारवाई के बाद अब वो बुरी तरब वोगलाये हुए है देश के सुरक्षावल हमारे वीर जवान अपना काम कर रहे हैं लेकिन इस देश के अनागरिक के तौर पर हमें भी सतरक रहना अपना दाहित्वन निभाना है हर उस ताकत को जवाब देना है जो देश के टुकडे टुकडे करने का सपना देख रहा है जो बारत में हमले की साजिस रत रहे हैं हमें उन लोगों पर भी अपनी द्रश्टी रखनी है जो ही समय भाईयो भहनो एक बात की और भी देश के नागरिकों को ध्यान देना होगा आज हमारे देश के भीतर अपने आपको बड़े नेता मानने वाले लोग सत्ता के सिहासन पर बुद्कान में बैटे हुए लोग जो भाषा बोल रहे हैं उस भाषा से दुश्मनों को ताकत मिल रही है दुश्मनों को ताकत मिल रही है ये लोग यहाँ विवादित बयान दे रहे हैं सवाल भारत के वीरों के पराकम पर उठा रहे हैं और उनके निवेदन सुन करके तालिया पाकिस्तान में बज़ रही है ऐसे लोगों को देश की जनताने सही रास्ते पर लाना चैक नहीं लाना चाहिए ये सही परास्ते पर लाने का काम आप करोगे नहीं करोगे